अभी कुछ दिनों पहले हम एक वीडियो लेकर के आए थे जिसमें हम आप लोगों को बताए थे कि हर फसल हर किसान को नहीं करनी चाहिए। तो उसमें हम आप लोगों को बता चुके हैं कि क्यों नहीं करनी चाहिए। अगर वह वीडियो अभी तक आप लोग नहीं देखे हैं तो उसको पहले आप लोग देख लीजिए, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, क्योंकि अगर आप उसे नहीं देखे हैं तो ये वीडियो आपके समझ में आने वाली नहीं है, या आएगी भी तो कम आएगी। तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो लोग नौकरी कर रहे हैं, चाहे वह सरकारी हो या प्राइवेट हो, या जो लोग बिजनेस कर रहे हैं और उनका बिजनेस अभी ठीक ठाक कंडीशन में चल रहा है, तो उन लोगों को कौन सी खेती करनी चाहिए और कौन सी खेती अगर वो करते हैं तो उन्हें लाखों का प्रॉफिट प्रति एकड़ के हिसाब से आसानी से हो सकता है। और इसके साथ ही साथ जब आप लोग नौकरी कर रहे होते हैं, चाहे वह सरकारी होती है या प्राइवेट होती है, बिजनेस होता है, लेकिन एक रिटायरमेंट की एज होती है, उस रिटायरमेंट के बाद आप क्या कर सकते हैं, तो हम आप लोगों को इसमें प्लान भी बताने वाले हैं कि वह कौन सी खेती आप कर सकते हैं जो कि आपके रिटायरमेंट के बाद एफडी वाला काम करे। मतलब आप आज तो लगा दिए हैं, बाद में जा कर के भी आप लोगों को बेहतरीन मुनाफा देती रहे, जब आप लोग ज़्यादा काम करने लायक नहीं रह जाते हैं तब की परिस्थिति में भी। नमस्कार, मैं हूं Dev Maurya और आप लोग देख रहे हैं Smart Kisan यूट्यूब चैनल। अगर अभी तक आप लोग Smart Kisan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को खेती बाड़ी से संबंधित सही, सटीक और व्यवहारिक जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। तो सबसे पहले हम आते हैं, अगर आप सरकारी नौकरी कर रहे हैं या गवर्नमेंट की कर रहे हैं या आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, तो आपके पास जो चीज़ें होती हैं, सामान्यतया जब आप job कर रहे होते हैं, बिजनेस कर रहे होते हैं, तो आपके पास समय की कमी होती है। तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि आप जिस चीज़ की खेती करने जा रहे हैं उस खेती के लिए आपके यहाँ की स्थिति अनुकूल है, और इसके साथ ही साथ आपको हफ्ते या पंद्रह दिन या महीने में एक बार मौका मिल जाता है अपने फार्म को विजिट करने का, या अगर नहीं भी मौका मिल पाता है तो आपके पास कोई भी एक प्रबंधक, खेतों में निगरानी करने वाला ऐसा व्यक्ति है जो वहाँ पर बारीकियों को देख करके आपके पास फ़ोटो और वीडियो के माध्यम से अपडेट करता रहेगा, और उस हिसाब से आप देख करके उसको आप गाइड कर पाते होंगे कि आपको क्या कैसे करना है। और यहाँ पर क्योंकि आप नौकरी कर रहे हैं, जैसे हम ये मान के चलते हैं कि अगर कोई भी गवर्नमेंट job है तो भाई साढ़े चार लाख, पाँच लाख, छः लाख रुपए आपको सलीना तो मिल ही जाता है। तो ऐसे में जब आप कोई खेती करने जाएंगे तो लगभग उसमें जो है, क्योंकि अब आपका पार्ट टाइम है और बाद में आप इसे फुल टाइम करने वाले रहेंगे, तो इस उद्देश्य से जो आपकी job है उससे ज़्यादा पैसा इसमें निकलना चाहिए। तो अभी के लिए जो हम खेती किसानों से करवाते हैं उसमें तीन लाख रुपए का आंकड़े देते हैं, और कई किसान ऐसे हैं जो तीन लाख रुपए से ऊपर भी कमाई करते हैं। तो यहाँ पर आप तीन लाख प्रति एकड़ के हिसाब से मान के चलिए, और आप कम से कम दो एकड़ खेती से शुरुआत कीजिएगा, और आपके पास जो ज़रूरी सामान्य संसाधन होते हैं वह उपलब्ध हैं।
तो अब हम आगे बताते हैं कि आपको क्या खेती करनी चाहिए और क्यों खेती करनी चाहिए कि अगर आप गवर्नमेंट या प्राइवेट या बिजनेस कर रहे होते हैं तो। तो देखिए, सामान्यतया आप पर डे मंडी नहीं जा सकते हैं। अब जब पर डे मंडी नहीं जा सकते हैं तो कोई ऐसी खेती अगर आप करते हैं जिसे हर रोज़ मंडी लेके जाना हो, जैसे आप मान के हम ये चलते हैं कि आप मिर्च की खेती कर लिए, मटर की खेती कर लिए, और सरपुतिया है, नेनुआ है, लौकी है, कद्दू है, तो ये सब चीज़ें जो होती हैं जब इनका प्रोडक्शन शुरू हो जाता है तो आपको पर डे मंडी लेकर के जाना होता है। लेकिन आप तो सिर्फ गाइड कर रहे हैं, आप दूर बैठे हुए हैं, तो ऐसे में आप किस तरीके से ये मैनेज कर पाएंगे? तो अगर आप चाहते हैं तो कि आप उपस्थित नहीं रह पाएंगे तो आप इन चीज़ों को अवॉइड कीजिए। सबसे पहले हम आ जाते हैं कि आप नौकरी कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको एक सेक्टर, जैसे अब अगर आपके पास काफ़ी ज़मीनें पड़ी हुई हैं या आप लीज पर भी लेना चाहते हैं, अगर आपके पास ज़मीनें कम हैं, तो जो आपकी कम ज़मीनें हैं, क्योंकि आप भाई पहले से ही सेटल हैं, तो वहाँ पर बहुवर्षीय की खेती कीजिए। अब बहुवर्षीय जब आप लोग खेती करेंगे तो यह सीजन में आकर के आपको फल देगा। जैसे अमरूद की bagwani कर रहे हैं या फिर आप नींबू लगा रहे हैं, आम लगा रहे हैं, इत्यादि प्रकार की जो फसलें होती हैं, अगर आप इन्हें लगा रहे हैं तो एक सीजन में ही आपको ध्यान देना होता है इसे, और बाकी जो है समय आप पूरी तरीके से खाली रहते हैं। यहाँ तक कि इनका जो मैनेजमेंट होता है, एक बार आप सेलिंग कर देते हैं तो घर खेत से ही आपके जो माल है ये मंडी में पहुँचता रहता है। तो आप जब इसको करेंगे बहुवर्षीय bagwani, जैसे आम है आपका, अमरूद है, नींबू है, इत्यादि प्रकार की जो bagwani होती है, क्योंकि आप जब job कर रहे होते हैं तो आपके पास आप काफ़ी टाइम होता है और पैसे आ रहे होते हैं। तो जब आप बहुवर्षीय bagwani सेट कर देंगे तो लगभग पाँच से दस साल में जा कर के वह कमर्शियल लेवल पे बहुत हैवी प्रोडक्शन देना शुरू कर देता है। तो जब आप रिटायर होंगे तो जो बहुवर्षीय bagwani रहेगी यह आपके साथ पूरी तरीके से साथ में रहेगी। अब आते हैं एक वर्षीय bagwani, क्योंकि आप पहले से सेटल हैं तो अगर कोई ऐसी खेती करने जा रहे हैं जिसमें थोड़ा सा ज़्यादा लागत लगती भी है तो आप बड़े ही आराम से अफोर्ड कर सकते हैं उसको। तो ऐसे में जैसे आपका पपीता है, आपके पास केला है, एप्पल बेर है, इत्यादि प्रकार की जो फसलें होती हैं यह आप लगवा सकते हैं एक वर्षीय bagwani के अंतर्गत। मतलब आप आज लगाते हैं, उनका जो पौधा होता है ये एक वर्ष के अंदर या डेढ़ वर्ष के अंदर फल दे करके ख़त्म हो जाता है, तो आप इसको कर सकते हैं। अब ये जो bagwani होती है इसका जो रेट होता है ये ज़्यादा फ्लैक्चुएट नहीं करता है मार्केट में। आप कभी भी ये पोजीशन नहीं देखे होंगे मार्केट में कि आ, पका हुआ अच्छी क्वालिटी का जो आम है ये सड़कों पे फेंका जा रहा है क्योंकि रेट नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि ऐसा होता है कि जो bagwani का सेक्टर है इसमें प्रोडक्शन अभी उस लेवल तक नहीं पहुंचा हुआ है, तो यहाँ पर जो रेट का फ्लैक्चुएशन होता है काफ़ी कम होता है और जो प्रति पौधे उत्पादन होता है जैसे बहुत ज़्यादा होता है, जैसे आम के पौधे ले लीजिए दस कुंटल बारह कुंटल पंद्रह कुंटल से ऊपर तक आपको प्रोडक्शन मिल जाता है। अमरूद है हैवी प्रोडक्शन प्रति पौधे, तो प्रति एकड़ जो आपका उत्पादन होता है ये काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ऐसे में जो आपकी लागत है, जो मेंटेनेंस है, जो मैनेजमेंट है, ये सब काफ़ी कम करना पड़ता है और ऐसे में आपकी जो फसल होती है ये हो जाती है। अब इससे थोड़ा सा ज़्यादा मेंटेनेंस की आवश्यकता पड़ती है एक वर्षीय bagwani में, जैसे केले वगैरह की खेती हो जाती है, इसमें भी काफ़ी अच्छी प्रॉफिट आपको फर्स्ट ईयर में मिल जाती है, क्योंकि बहुवर्षीय bagwani में आपको पाँच साल बाद मिलेगा, लेकिन एक वर्षीय bagwani में आपको पहले साल में ही अच्छा खासा प्रोडक्शन और अच्छा खासा मुनाफा स्टार्ट हो जाता है। तो आप अपनी परिस्थिति के हिसाब से देख सकते हैं, लेकिन बहुवर्षीय की अपेक्षा एक वर्षीय bagwani में जो मेंटेनेंस आता है, जो प्रबंधन होता है, ये थोड़ा सा ज़्यादा करना पड़ता है। अब कई लोग ऐसे होंगे कि भाई उनके पास job है और जो है कि सारा चीज़ व्यवस्थित भी है, लेकिन फिर भी वह चाहते हैं कि जैसे दस एकड़ या पंद्रह एकड़ लगा रखे हैं, तो ऐसी परिस्थिति में उनके पास जो लेबर के खर्चे होते हैं, जो फर्टिलाइज़र का खर्चा है, कीटनाशक का है, इत्यादि प्रकार के जो खर्चे होते हैं, अगर आप ये सोच रहे हैं कि खेती से निकलता भी रहे तो आप खेती में डालते भी रहें और जो आपका एक वर्षीय bagwani से पैसा आ रहा है उसको शुद्ध बचत के रूप में आप रख लें। तो ऐसी परिस्थिति में आप उन sabjiyo ki kheti कर सकते हैं कि जैसे आपका बैगन है, करेला है और कद्दू है, इत्यादि प्रकार की जो फसलें होती हैं, इनका हैवी वेट होता है। अब इनका जो हार्वेस्टिंग चार्ज आता है ये काफ़ी कम होता है, इसमें मैनेजमेंट काफ़ी आसानी से अन्य सब्जियों की अपेक्षा कर सकते हैं आप। जैसे प्याज वगैरह भी हो गया है, लहसुन हो गया है, ये सब आप कर सकते हैं और बहुत ही आसान होती हैं यह सब्जियां। अगर आप लोग नौकरी कर रहे हैं तो और सब्जियों की भी खेती करना चाहते हैं तो आपके जो एरिया हैं तो उस एरिया का एक बटा तीन एकड़ से ज़्यादा मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप ज़्यादा करेंगे तो फिर संभालना मुश्किल हो जाएगा। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं कि आ, हम यहाँ पर तीन पार्ट मान लेते हैं कि आपके पास चाहे फिक्स ज़मीनें हो जो कि अपनी निजी है तो उस पर आप बहुवर्षीय कर सकते हैं, अगर कम है, अगर ज़्यादा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सारा सेटअप अपनी में ही खेत में डालिए। तो जो बहुवर्षीय खेतियाँ हैं इसको आप एक बटा तीन में डाल दिए, और जो आपकी एक वर्षीय bagwani है इसको एक बटा तीन में डाल दिए, और जो आपका सब्जी है, जो डेली खर्चे आप निकालना चाहते हैं मैनेजमेंट का, फर्टिलाइज़र का, सिंचाई का इत्यादि का, और उसके लिए आप सब्जियों की खेती करना चाहते हैं क्योंकि सब्जियों की खेती आपको रोज़ अर्निंग देती है, रोज़ आप कमाई कर सकते हैं, तो उसको एक बटा तीन एकड़ में डाल सकते हैं।
तो इस तरीके से जब आप एक बार अपने फार्म का सेटअप कर देते हैं और अच्छे से मैनेजमेंट करते रहते हैं तो जो आपके फेल होने की प्रक्रिया होती है ये ख़त्म हो जाती है। अगर एक फसल डाउन होती है तो दूसरी फसल हमेशा आपके साथ खड़ी रहेगी, फिर आपको घर से पैसे लगाने की आवश्यकता अपने खेत में नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये एक चक्र आप बना देंगे बहुवर्षीय, एक वर्षीय और छमाही तिमाही फसलों का, तो ये सर्कुलेट करता रहेगा पैसा, फिर दोबारा आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना होता है। तो इस तरीके से आप लोग जैसे जो भी नौकरी कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं वह इस प्रकार से खेती कर सकते हैं। हम ये मान के चलते हैं कि अगर आपके पास एकदम टाइम नहीं है तो आप बहुवर्षीय के साथ जाइए। अगर आपके पास ठीक ठाक टाइम है, महीने में पंद्रह दिन पे आप एक आध बार भ्रमण कर लेते हैं, या आपके पास इतनी समय रहती है कि आप ऑनलाइन उसका निरीक्षण कर लेते हैं, तो आप एक वर्षीय bagwani के साथ भी जा सकते हैं। अगर आपके पास थोड़ा और एक्स्ट्रा टाइम है तो ऐसे में आप बहुवर्षीय, एक वर्षीय और छमाही और तिमाही फसलें भी लगा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि अगर sabjiyo ki kheti में जा रहे हैं तो उसका जो वजन है यह ज़्यादा होना चाहिए। और ये जो फसलें हम आप लोगों को बताए हैं, अगर आप लोग इस हिसाब से अपना सेटअप बनाते हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। सामान्यतः हम यह सब चीज़ें इस वजह से आप लोगों को बता रहे हैं क्योंकि देखिए हम एक किसान हैं, बचपन से अपने खेतों में ही काम किए हैं और इस समय चार पाँच सालों से पब्लिक के बीच में जा कर के ऑनलाइन काम कर रहे हैं। बहुत सारे प्रश्न किसानों को होते हैं, उनको सॉल्व करते हैं, देखते हैं कि भाई किसी किसान को घाटा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, उसकी क्या आदतें सही थी, क्या ख़राब थी। तो जो सारा ऑब्जर्वेशन होता है उसको हम एक वीडियो पाँच से दस मिनट के साथ हम आप लोगों को शेयर कर देते हैं कि क्या अनुभव है। क्योंकि आजकल क्या है कि लोग यूट्यूब पे या ऑनलाइन कोई भी चीज़ देख लिए, अरे इस खेती में तो बड़ा ज़्यादा पैसा है, चलो इसी को करते हैं। लेकिन यह कैपेबिलिटी अपनी नहीं देखते हैं कि क्या इसको हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। क्योंकि हो सकता है कि भाई आपके हाथों में गुण तो हो लेकिन आप खुद ना कर पाएँ, या आपके पास समय ना हो, या आपके पास व्यवस्था ना हो। इन तीनों चीज़ों में से कोई ना कोई एक कमी होती है। तो कोई ऐसी खेती कीजिए जिसमें आपके पास तीनों चीज़ें हों और उस हिसाब से आप लोग कर पाएँ। तो यह वीडियो उन किसानों के लिए थी जो नौकरी कर रहे हैं, चाहे गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो या जो उनका बिजनेस है। तो ये जो सेटअप है अगर आप इस हिसाब से करते हैं तो आपके लिए अच्छा होगा। अगर आप लोग खेती करने का विचार कर रहे हैं और जो हम इसमें बताए हैं उसमें से आप किन तरीकों पे जाना ज़्यादा पसंद करेंगे, या जो चीज़ें हम ये बताए हैं ये तो एकदम टोटल प्रैक्टिकल है। आप सोचिए अपने दिमाग से खुद कि अगर कोई व्यक्ति जिसके पास सारा सेटअप ऑलरेडी है, बाद में चाहता है रिटायरमेंट के बाद जाए, क्योंकि जब व्यक्ति रिटायर हो जाता है तो उसके पास उतनी कार्य क्षमता नहीं होती है, उतना उत्साह नहीं होता है, तो फिर आप जाकर sabjiyo ki kheti नहीं कर सकते हैं ना। तो ऐसे में आप अगर आज के समय में bagwani कर देंगे बहुवर्षीय, तो जब आप रिटायर हो जाएंगे तब जाएंगे देखेंगे हाँ ठीक है, आराम से दो तीन लाख रुपए आ रहा है प्रति एकड़ के हिसाब से, बैठे बिठाए और ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं है, तो ये बेस्ट रहेगा आप लोगों के लिए।
तो इसी वजह से हमारी कोशिश है कि जो भी नए युवा या जो भी पुराने नए किसान हैं या जो इस सेक्टर में आना चाहते हैं वह घाटा ना उठाएं। तो यही सारी चीज़ें हम व्यवहारिक जो पॉइंट है इसको आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। ये वीडियो और ये विचार आप लोगों को कैसे लगे इसको कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आप लोगों के भी कोई अपने प्रश्न हैं तो उसको भी कमेंट सेक्शन में छोड़िए, उसका जो जवाब है आप लोगों को आने वाले वीडियो में मिल जाएगा। आज की वीडियो हम सब यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान।